दोस्तो सुजलोन एनर्जी की बात करें तो यहाँ पी बहुत बड़ी गुण्णी निकल के आ रही है सुजलोन एनर्जी पूरी दुनिया के अंदर टॉप 10 में सामिल हो चुकी है अभी तक चाइना की कमपनिया इस लिश्ट में सबसे उपर थी लेकिन अब सुजलोन तेजी से अपने कारूबार को आगे बढ़ाते हुए पूरे वर्ड के अंदर अपना नाम तेजी से आगे बढ़ा रही है तो क्या आने वाले सुजलोन एक बहुत बड़ी कमपनी बनने जा रही है और ऐसे में इसकी प्राइज जो भी काफी नीचे है यानि अपनी ओल टाइम आई से तो बहुत ही नीचे है क्या उस लिवल तक जा सकता है वैसे गवर्मेंट की तरफ से बहुत सारी नई स्की में लाई जा रही है इस समय नए टेंडर जारी किये जा रहे ऐसे में क्या आपसोर और आउनसोर विंड में एक मजबूत प्लेयर है क्या यह आने वर्में सांदा रिटन दे सकता है और क्या इस गिरावट का फाइदा उठाय जा सकता है लेकिन फ्रेंड्स उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एक बेल आइकोन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरू कीजिए चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं हूँ आपका दोस्त एस बी दवे और मारे अपने चैनल ओनलाइन कमाई में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो सबसे पहले यहाँ पे हम बात कर ले कारोबार की फ्राइडे के 67.43 पर क्लोजिंग थी 2.47% की गिरावट देखनों को मिली वैसे इंट्राडे में 66 का लोग बन गया श्टॉक काफी नीचे गया लेकिन वहाँ से कुछ खरीदारी लोट के आई वैसे इंट्राडे में 70 का हाई भी बना था तो देख लोगी बाजार में जो गिरावट का महल है उसकी वज़े से श्टॉक नीचा है पिछले एक महिने में 16% की गिरावट हुए 81 के आसपा जो श्टॉक था इस समय वह 67 के आसपास आ गया तो यह जो गिरावट हुरी इसके पीछे सबसे बड़ी बाजार में भारी बरकम गिरावट इस समय BSC सेंसेक्ष में भी बहुत बड़ी गिरावट हो चुक है पिछले एक महिने में 85 अउदेन 517 के स्थर पे जो था यानि लगबग 86,000 के लेवल के आसपास हमारा सेंसेक्ष था वो 79,000 के आसपास आ गया है तो 78,000 के गिरावट सेंसेक्ष में हो चुक है और ऐसे में आप देखी सकते हैं जो श्टॉक लगातार दोड़े उन में गिरावट तो होगी तो FI की बिक्वाली लगातार जा रही है FI 1,000,000 क्रोड की बिक्वाली कर चुक है इस ऑक्टोबर मंद में तो सभी शेरों में भारी गिरावट हो रही है और काफी जबरदस लोगों का पोर्टफोलियो रेड हुआ है लेकिन आने वाल से में श्टॉक बैतर भी करते हो दिखा देंगे अब आप ये इसकी परफॉर्मस अगर आप देखे तो महिने की सुरुआत में श्टॉक लगबग 9 अक्टोबर को एक बार असी तक पहुच गया था उसके बाद लगातर दबाव में श्टॉक आ गया तो 9 अक्टोबर के बाद अगर आप देखे तो जो इस श्टॉक का जो हाई था जिनका 80 था उसके बाद हमने इसमें जो बाजर में गिरावाट का माउल बना उसके विए से लगाता नीचा है रिकवर नहीं हो पाया श्टॉक लेकिन जल्दी यहाँ पे बाजर ने साथ या तो तेजी बन सकती है अब जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है सुजलोन एनर्जी इंडिया की टॉप 10 विन टर्बाइन कंपनियों में सामिल हो चुकी है और काफी बैतर तरीके से आने वासे में अपने वीजनेस को लेकर प्लानिक कर चुकी है सुजलोन एनर्जी पिछले कुछ सालों में जिससे वापसी की है वैसा कॉर्पोरेट जगत में बहुत कम ही देखने को मिलता है ये बात इसके शेर प्राइस से भी साब पता चलती है 26 मार्च 2020 को सुजलोन एनर्जी के शेर ओल टाइम लोज़तर पर यानि 1.500 रुपे इसके प्राइस पर मिल रहे थे जो अब बढ़कर 67 रुपे तक पहुझ गए वैसे तो ये 86 तक जाके आए और आपको ये ध्यान होगा तो शेर की प्राइस जब देट 2 रुपे के आसपर तब से रेगुलर ही हमारे सुजलोन पर वीडियो बनी रहे शेर बाजर में जो अभी वुतार चड़ावाय हालिया देखने को मिला उसके विज़ से सुजलोन की शेर में गिरावट देखने मिली जो इसका 50 रुपी का हाई बना था वो 86 था उस लेवल से 22 पर 37 की इसमें गिरावट हो चुकी है हालंकि कंपनी के कारोबारी सेहत में अभी भी बहुत मज़बूती बनी हुए है और अभी एक गलोबल वीड एनरजी सेक्टर में अपनी मजबूत इस्तथी दर्ज करा रही है Global Wind Energy Industries में अभी तक चीन की कमपणियों का दबदबार आए लेकिन अब सुजलों ने उन्हें टक्कर देना शुरू कर दिया है Wood Mackenzie की एक रिपोर्ट के मुताबिक सुजलों ने अनर्जी उन टॉप 10 कमपणियों में सामिल है जिनके टर्बाइन मॉडलों की सबसे अधिक डिमांड है खास तोर से इनके S144 मॉडल खुब इस समय डिमांड में है दिल्चस पर बात यह है कि सुजलों ने इस लिष्ट में इकलोती गैर चीनी कमपणियों है यानि S144 मॉडल सिर्फ चाइना की कमपणिया ही बनाते हैं उसके अलावा सिर्फ सुजलों है कमपणि को बारत में इसके S144 मॉडल के लिए बहुत सारे ओर्डर औरली मिल चुके तो कमपणि चाइना को टकर देन वाली एकलोती इंडिया की कमपणिय है Global Wind Energy Industries में चीनी कमपणियों का ही दबदबाय साल 2024 की पहली चमाई में लगबग 82% Global Orders चीन की कमपणियों के पास ही थे चीन में Wind Energy Product की बड़ी संक्या में इन कमपणियों की बाजार में इस्सेदारी बढ़ाने से साइक साबित हुई है इसके बाजबी सुजलों ने भारती बाजार से मिले ठोस ओर्डर के चलते अपनी एक खास अलग पैचान बना दिये और इंडिया के जो बड़े बड़े इस समय जो प्रोजेक्ट करने वाली कमपणिया वो सुजलों के साथ में ही बीजनर्स टाइप कर रहे हैं इसके पीछे वजब भी है तो देशी टेकनोलोजी मेक इन इंडिया के टेकनोलोजी बनाती है मजबूट टेकनोलोजी और आप्टर सर्वीस का मामला अगर चीनी कमपणियों से खरी देंगे कोई विंट अर्बाई तो बाद में आप्टर सर्वीस की प्रॉब्लम आएगी यहाँ पे इंडिया की कमपणी इनकी पास टीम मजबूत और काफी अनुबवी तो आप्टर सर्वीस बीच यह क्योंकि लाइप टाइम सर्वीस भी प सबसे बड़ा ओडर मिला है फिर ऑक्टोबर में जिंडल रिदमल की तरफ से भी इसी मॉडल के लिए कंपणी ने नए ओडर प्राप्त किये यह सबी ओडर्स मुकि रुप से एस वनने फोटीफोर टर्बाईन के लिए यह पॉपुलर बहुत जदा है इन टर्बाईन को कम ह हुआ में भी बैतरीन प्रदेशन के लिए डिजाइन किया गया है कंपणी के पासी समय लगबग 5.4 गीगावाट के ओडर बूक है जिसमें एक बड़ा हिस्सा आप देए कि एस वनने फोटीफोर मॉडल का है तो काफी जबर्दस ओडर बूक है और यहां पे ग्लोबल मार् मार्केट में अपनी पकड़ बनाने के नए मौके खूल सकते हैं इस मॉडल की कम लागत के वाज़ से अंतरश्टी बाजर में इसका एक आकरसक विकल्ब बनके उबर सकते हैं सुजलोन खासकर जब नई तकनिक और बड़ी चंपता वाले टर्माइजरों की मांग बढ़ रह बातार कोसिस भी कर रहे हैं और इसके नतीजे भी देखने को मिल रहे हैं तो शेयर की जो प्राइस गिरी इसके पीछे सबसे बड़ी रिजन है बाज़ार में गिरावर का माहॉल और ऐसे में लोग प्रॉफिट बुक करते हैं इस्पेशली जो बड़े फंडा उस होते हैं प्रॉफिट बुक करते हैं इस समय बाज़ार से पैसे निकाल रहे हैं तो उनका थोड़ा निवेस्तों सुजलों से भी निकले हैं क्योंकि सुजलों काफी जाला दोड़ा है लेकिन सरकार का पूरा सपोर्ट बिलता है सरकार ने यहां पे कुछ नई पॉलिसी लाई है जिस से कमी करने का लक्षे रखा हुआ है इसके लाव दो हजार सतर तक नेट जीरो कार्बन पर जाने के लक्षे रखा गया है पूरी तरह से रिदमाजर के ही इस्तेमाल होगा और दो हजार तीस तक के लिए फाइव मिलियन टन्स पर एनूल ग्रीन हाइडरोजन के निर्मान का लक्षे रखा गया है और ग्रीन हाडरोजन को बनाने में सोलर और विंड का ही योगदान होगा इसके लावा सोलर पार्क बनाए जारे करीब 50 सोलर पार्क बनाए जारे जिसके टोटल कैपसिटी 37.49 गिगावाट के आसपास है ऑप सोर विंड के प्लान है 30 गिगावाट के सोलर विंड प्रोजेक 2030 तक लाए जाए जाएंगे जिसमें सुजलोन को बहुत सारा बेनिफिट हो सकता है इसके अरावा प्रोड़क्शन लिंक स्किम यानि प्ला स्किम का भी फाइदा दिया जा रहा है सोलर प्यवी मॉडल्स और दुसरे और प्रोड के लूपर सेल बैट इसके अलावा ISTS जो चार्जेस लगते हैं इंटर इस्टेट ट्रांस्विशन चार्जेस उसको भी माप कर दिया गया है सोलर और विंड पावर के लिए जिसे इन कंपनियों को बेनिफिट मिल रहा है सरकार बहुत सारी नई पॉलिश है जिससे आन्योंस में सुजलोन को फा आने वाले समय जब बादर में इस्टेबिलिटी आये तब खरीदारी के बार में सोचा जा सकता है लेकिन फ्रेंड्स कोई भी इंवेस्मेंट करने से पहले अपने फाइनेंसल एडवाईजर से एडवाई ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें क्योंकि माने वीडियो आपके जुकेसनल परपज के लिए ही बनाए वीडियो पसंद आए तो लाइक शेजर रुखीज़ और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए थैंक्यू फ्रेंड्स